हेलो दोस्तों, Polytechnic Learning77 classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपकी rank के अकॉर्डिंग आपको कौन सा कॉलेज और कौन सी ब्रांच मिल सकती है। एग्जैक्ट आपकी rank यहाँ पर बताऊंगा, सेफ rank बताऊंगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा, और वो भी सारी चीज़ें बताऊंगा यहाँ पर जिस जो rank और आपके कॉलेज और ब्रांच मिलने से रिलेटेड हैं। सो दोस्तों वीडियो को प्लीज़ आप पूरा और अच्छी तरीके से देखें। और दोस्तों मैं गारंटी के साथ बता देता हूँ कि अगर ये वीडियो आप, आप देख लेते हैं तो दोस्तों आपको अपना यानी कि मुझे कौन सी ब्रांच मिलेगी, कौन सा कॉलेज मिलेगा, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, या ये मुझे electrical branch, civil branch, computer science, mechanical engineering branch government college में, एडेड कॉलेज में मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी, इससे रिलेटेड दोस्तों और कोई वीडियो आप किसी भी दूसरे का नहीं देखेंगे, इस गारंटी के साथ दोस्तों मैं बता रहा हूँ। तो दोस्तों आप थोड़ा सा भी टाइम दीजिए, बस मैं आपको अच्छे से बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों ध्यान रखना कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज दिलाने वाले कौन-कौन से महत्वपूर्ण फैक्टर से इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं। पहले मैं कुछ चीज़ें यहाँ पर आपको थोड़ी सी अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आप भी चीज़ें अच्छे से समझने लगें और आप दूसरे जो कहते हैं कि नहीं इतने rank पे आपको मिल जाएगा, इतने नंबर में मिल जाएगा, तो आप उन चीज़ों पर भरोसा ना करें, आप उन तथ्यों को जानें जो आपको गवर्नमेंट कॉलेज या फिर अच्छी ब्रांच दिलाते हैं। तो सबसे पहले ध्यान रखना दोस्तों, गवर्नमेंट कॉलेज या अच्छी ब्रांच दिलाने वाले जो फैक्टर मेन होते हैं वो तो होता है एक आपका rank, फिर आपके होते हैं आपके नंबर, फिर आपकी कैटेगरी यानी कि किस कास्ट से हैं, किस जाति से हैं, डोमिसाइल यानी कि आप कहाँ के निवासी हैं, उत्तर प्रदेश के हैं या फिर अदर स्टेट के हैं। और एक यहाँ पर मैंने पॉइंट नहीं जोड़ा है जिसे बोलते हैं कि एक्स्ट्रा रिजर्वेशन, जैसे जैसे कोई हैंडीकैप है ऐसा, तो उनका एक रिजर्वेशन अलग चलता है वो। अब यहाँ पर मैं फर्दर यहाँ पर बताने वाला हूँ कि वो rank कौन-कौन सी, मतलब कितनी rank पर कौन-कौन सी ब्रांचें मिल जाने के चांस रहते हैं। फिर उसके बाद मैं एग्जैक्ट rank बताऊंगा कि इतने rank पर आपको मिल जाएगा। देखिए दोस्तों सबसे पहले तो ध्यान रखना, ये जो यहाँ पर मैंने rank लिखी हुई है, ये rank ऐसा नहीं है कि एग्जैक्ट इतने पे, लेकिन अभी इसके बाद जो मैं बताऊंगा, इसके बाद बताऊंगा कि एग्जैक्ट आपको कौन सी, मतलब, किस ब्रांच, कितनी rank पर कौन सी ब्रांच मिल जाएगी, कौन सा कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों ध्यान रखना कि अगर आपकी अगर आपकी rank 20,000 के अंदर है तो दोस्तों आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मिलने के पूरे पूरे चांसेस हैं। कब? जब आप अगर गर्ल्स हैं या फिर आप एससी कैटेगरी, कैटेगरी या एससी या एसटी कैटेगरी से हैं तो दोस्तों आपको 100% है, 100% गारंटी के साथ दोस्तों आपको 20,000 rank तक भी आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। इसके बाद बात करता हूँ सिविल इंजीनियरिंग। देखिए इससे ज़्यादा में भी मिल जाता है आपको, बहुत अच्छी बात है, ऑल the best मेरी तरफ से, और आपको मिल भी जाए मैं, लेकिन एक यहाँ पर मैं देता हूँ, बता रहा हूँ ये डाटा। लेकिन अगर आप ओबीसी या फिर एस, अगर आप ओबीसी या फिर जनरल से हैं तो दोस्तों मैं अभी उसके लिए आप वीडियो देखिए, उसमें बता दूंगा कि सेफ आपके लिए rank कितनी है, कि इतनी rank पर आपको अगर आपने ग्रुप ए से फॉर्म भरा है तो आपको कितनी rank होनी चाहिए जिसमें आपको गवर्नमेंट कॉलेज या फिर इलेक्ट्रिकल ब्रांच मिलेगी। बात करता हूँ सिविल के दोस्तों, तो अगर आप गर्ल्स एस सी एस टी से हैं, डोमिसाइल ऑफ यूपी हैं, तो दोस्तों आपको 5000 rank तक आपको आसानी से 5000 rank तक आपको सोचना ही नहीं है दोस्तों। अगर आप ग्रुप ए से आपने एग्जाम दिया, ग्रुप ए से दोस्तों गारंटी के साथ दोस्तों आपको सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच आपको गवर्नमेंट कॉलेज में मिल जाएगी। इसी तरीके से बात करते हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग की। तो दोस्तों मैं सबसे पहले बता दूं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के नाम से डिप्लोमा में कोई भी ब्रांच नहीं है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की दोस्तों चार ब्रांचें हैं, maintenance, mechanical engineering maintenance, mechanical engineering automobiles, mechanical engineering production, mechanical engineering air conditioning and refrigeration. याद रखना दोस्तों, इनमें से कोई किसी में भी अगर आपकी तीस हज़ार तक rank है, आप गर्ल्स हैं, अगर आप बॉयज़ हैं, एस सी एस टी से हैं, ठीक है, तो आपको आसानी से दोस्तों तीस हज़ार rank तक आपको चिंता करने की कोई भी बात नहीं, आपको मैकेनिकल कॉलेज गवर्नमेंट से आपको मिल जाएगा। अब बात करता हूँ कंप्यूटर साइंस। देखिए कंप्यूटर साइंस एक अलग ब्रांच होती है और आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक अलग ब्रांच होती है, एक दो सब्जेक्ट का फ़र्क होता है उसमें, लेकिन होते सेम, दोनों की पढ़ाई लगभग सेम ही है। तो बात करता हूँ दोस्तों इसमें तो सेफ यानी कि क्या, अगर आप गर्ल्स या एस सी एस टी से, अगर आप गर्ल्स हैं एस सी एस टी से हैं तो आपकी अगर तीस हज़ार तक rank है, चालीस हज़ार, तो भी आपको आसानी से गवर्नमेंट कॉलेज कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ब्रांच आपको गवर्नमेंट कॉलेज में मिल जाएगी। अगर आप बॉयज़ हैं, S C S T category से हैं, तो भी आपकी अगर तीस हज़ार तक rank है तो भी आपको आसानी से मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों ओ बी सी और जनरल वालों की, जिनको एग्जैक्ट, और इसके बाद अगर आप बॉयज़ हैं और आप चाहते हैं कि नहीं सर मेरा सेफ स्कोर तो भी मैं बता दूं, तो अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा फैक्चुअल डाटा के आधार पर आपको बताऊंगा, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं बताऊंगा जिससे आपको लगे कि ये नहीं फैक्चुअल नहीं है। तो सबसे पहले दोस्तों देख लीजिए कि गवर्नमेंट टोटल कॉलेज यूपी में एक सौ उनचास हैं, ठीक है। इसी तरीके से एडेड कॉलेज अठारह है और प्राइवेट कॉलेज दोस्तों बारह सौ छाछठ। ये ऑफिशियली और एग्जैक्ट डाटा है, कोई भी इसमें वो नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों गवर्नमेंट कॉलेज, तो अब देख दोस्तों मैंने यहाँ पे बहुत ही अच्छी रिसर्च करके सारी चीज़ें निकाली हैं, इसी वजह से मैं दोस्तों यहाँ पर गारंटी के साथ आपको एग्जैक्ट बता पा रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों ध्यान रखना है यहाँ पर, अगर आप सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग के टोटल साठ कॉलेज हैं government, government total, total UP में गवर्नमेंट साठ कॉलेज हैं जहां पर सिविल इंजीनियरिंग की पढ़ाई होती है। दोस्तों एक कॉलेज में गवर्नमेंट जो सिविल इंजीनियरिंग की जो सीटें होती हैं तो किसी कॉलेज में साठ होगी और अभी दो साल पहले सीटें बढ़ी तो किसी किसी कॉलेजों में सेवेंटी फाइव होगी। अगर मैं सेवेंटी सीट्स का हर एक कॉलेज में एवरेज लेके चलता हूँ तो दोस्तों यानी कि बयालीस सौ सीटें बनती हैं, यानी कि बयालीस सौ सीट रहती हैं गवर्नमेंट कॉलेज में, यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज में बयालीस सौ सीटें हैं लगभग, ठीक है ना, यानी कि सौ, सौ पचास थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती है, यानी कि बयालीस सौ है। यानी कि अगर आपकी rank, आप किसी भी कैटेगरी से हो, general, O B C, S C, S T, girls, E W S, other state, कुछ भी हो दोस्तों, गारंटी के साथ अगर आपकी rank बयालीस सौ तक है तो आपको सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच मिल जाएगी, इस बात का याद रखना। लेकिन दोस्तों इस बात का ज़रूर याद रखना कि टॉप टेन या फिर टॉप फाइव कॉलेजों में इस बात का चांस नहीं रहता है कि आपको बयालीस सौ तक होने में मिल जाए, क्योंकि टॉप टेन या टॉप फाइव जो कॉलेज होते हैं उनमें civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering की सीटें जल्दी भर जाती हैं, इस चीज़ का याद रखना। लेकिन हाँ ये है कि अगर आपकी बयालीस सौ तक की rank है तो आपको आसानी से civil engineering branch government college में आपको मिल जाएगी। इसी तरीके से बात करते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, तो छप्पन कॉलेज गवर्नमेंट हैं। और इसी तरीके से मैं एवरेज लेता हूँ तो उनतालीस सौ बीस rank यानी कि उनतालीस सौ बीस सीटें हैं, यानी लगभग चार हज़ार सीटें रहती हैं। यानी कि अगर आपकी चार हज़ार तक rank है, आप किसी भी कैटेगरी से, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ब्रांच आसानी से मिल जाएगी। इसी तरीके से इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करता हूँ दोस्तों, तो टोटल यूपी में गवर्नमेंट कॉलेज जहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की पढ़ाई होती है वो टोटल 59 कॉलेज हैं और इसी तरीके से इकतालीस सौ तीस सीटें हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की सीट यानी कि याद रखना दोस्तों, यानी कि ये देख लीजिए बासठ सौ तीस, यानी कि अगर आपकी तिरसठ सौ rank तक अगर आपकी rank है और आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग पाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की कोई भी ब्रांच आपको आसानी से मिल जाएगी, यानी कि ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन मेंटेनेंस या फिर एयर कंडीशनिंग या रेफ्रिजरेशन में, ठीक है ना। और यानी कि अगर आप पर्टिकुलर चाहते हैं कि मुझे ऑटोमोबाइल चाहिए तो फिर आपकी चौदह सौ लगभग rank होनी चाहिए। वैसे तो ये मैंने वैसे निकाला है क्योंकि बात ये भी रहता है कभी-कभी इस वजह से हाई rank पर ही मिल जाता है क्योंकि चॉइस होता है ना कि बच्चे सिविल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल और कंप्यूटर साइंस, अब कंप्यूटर साइंस का काफ़ी ज़्यादा चलन आ रहा है, इस वजह से अब इनकी सीटें थोड़ा जल्दी भरने लगी लगी हैं। लेकिन हाँ ये है कि गारंटी से कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज इतनी rank तक आपको आसानी से मिल जाएगा। फिर बात करते हैं दोस्तों कंप्यूटर साइंस की, इसी तरीके से पैंतीस सौ rank तक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बारह सौ साठ rank तक। बात करते हैं एडेड कॉलेजों की दोस्तों, एडेड कॉलेजों के लिए भी काउंसलिंग होती है और एडेड कॉलेजों में ध्यान रखना दोस्तों, एडेड कॉलेजों में थोड़ी सी हाई rank ही चाहिए, जैसे हीवेट जैसे जो टॉप कॉलेज है वहाँ पर बहुत ही अच्छी rank होनी चाहिए तभी आपको एडमिशन हो पाता है। यहाँ मैं एक जनरल टर्म में मैंने यहाँ पर बनाई है रैंकिंग। याद रखना दोस्तों अगर दो सौ अस्सी यानी कि सीटें रहती हैं तो इसी याद रखना कि यानी कि इन I T की टोटल एडेड कॉलेजों में दो सौ अस्सी सीटें, यानी कि अगर आपकी rank, वैसे तो rank मैंने बताई दी है पिछले, क्योंकि पहले लोग गवर्नमेंट को चूज़ करते हैं इसके बाद इस, तो इस वजह से इसकी rank, लेकिन हाँ अगर आपकी अंडर फाइव हंड्रेड और आप चाहते हैं अंडर दो सौ अस्सी तक अगर आपकी rank है तो आपको एडेड कॉलेज में, टॉप एडेड कॉलेज में आपको एडमिशन IT branch में मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर आपकी rank सात सौ तक है तो आपको कंप्यूटर साइंस में, दो सौ अस्सी तक है तो मैकेनिकल की ऑटोमोबाइल ब्रांच में, नौ सौ दस तक प्रोडक्शन में, इलेक्ट्रॉनिक्स में सात सौ सत्तर तक, इलेक्ट्रिकल में सात सौ सत्तर तक और सिविल इंजीनियरिंग में आठ सौ चालीस तक मिल जाएगा। ये मैंने एक जो रिसर्च के बेस पे निकाला है, लेकिन हाँ इस बात का दोस्तों ज़रूर याद रखना कि टॉप कॉलेजों के लिए अलग रैंकिंग रहती है, उनके लिए बहुत टॉप रैंकिंग, उसके लिए मैं सेपरेट आपको वीडियो दे दूंगा कि अगर आप टॉप फाइव कॉलेजों में सिविल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सब में अगर आप एडमिशन चाहते हैं तो कितनी rank होनी चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो लाऊं, क्योंकि इसी वीडियो में बताऊँगा तो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर मैंने एक जनरल rank कितनी होनी चाहिए और कितनी एक रहती है, सेफ रैंकिंग क्या है, वो मैंने कंप्लीट इस वीडियो के माध्यम से बता दिए दोस्तों। मैंने अपनी तरफ से पूरा एफर्ट्स किया है आपको बताने का, आपको एग्जैक्ट डाटा के बेस पे बताया है, कोई फेक चीज़ें नहीं बताई हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें अपने सभी छोटे बड़े भाइयों को, आपके फ्रेंड्स को, ताकि उनको एग्जैक्ट और अच्छी लोके अच्छे से ये जानकारी मिल पाए। दोस्तों यहाँ पर polytechnic से जुड़ी हर एक छोटी बड़ी जानकारी, काउंसलिंग से रिलेटेड, आपके एडमिशन तक, आगे आपके भी आपके गाइडेंस के रिलेटेड सब कुछ इस चैनल पे मिलता रहेगा। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। टॉप टेन कॉलेज कौन कौन से गवर्नमेंट में कितने कॉलेज है, गवर्नमेंट में कितनी सीटें हैं, सब कुछ मैंने इस वीडियो चैनल में अपलोड कर रखा है। प्लीज़ एक बार चैनल को चेकआउट जरूर करें। और आपका कौन सा डाउट है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। रैंक के आधार पर कौन से कॉलेज ब्रांच, ये तो आप पता ही चल गया होगा। फिर भी कोई डाउट है फर्दर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। सबका मैं फर्दर कमेंट करता हूँ, अगर ज़्यादा कमेंट्स हो तो उस पर वीडियो भी बना देता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जुड़े रहिए इस चैनल के साथ, आपको further information time to time मिलती रहेगी। काउंसलिंग से रिलेटेड काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है फर्दर, और जैसे ही ऑफिशियल नोटिस आती है उसको भी मैं अपलोड कर दूंगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।